हाई फ्रेंड्स मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चनल बेफिकरे और दूरिंग दिस होरीडेस विकेशन में को काफी सारे आप लोगों के मेसेज आए रेलेटिड टू दे फैमली वीजा एंड विजर्ट वीजा तो अब मैं वापस आ चुका हूँ और हाजर हूँ आपके लिए एक जबरदस वीडियो लेके और जिसमें कुछ ना कुछ आपको गुड नियूस मिलेगी सो जिस तरीके से आपको मैं बताना चाहता हूँ कि रिसेंटली मिनिस्ट्री में एक नए टाइप का वीजा स्टार्ट किया है विजिस कॉल स्पोर्ट वीजा अब ये जो वीजा है ये उन लोगों को मिल सकता है जो स्पोर्ट फील्ड से रिलेटिड है और कोईत आना चाते है कुछ प्राक्टिस करना चाते है या स्पोर्ट इवेंट्स में पार्ट लेना चाते है ये वीजा होने वाला है तीन महने का तो आगर आप कोई स्पोर्ट तो ये वीजा अपलाई कर सकते हैं, आपको ये वीजा तीन महने के लिए मिल जाएगा और एकस्टैंड हो सकता है एक साल के लिए. ये बहुती बहुती जबरदस न्यूस है, बहुत अच्छी न्यूस है उन लोगों के लिए, sports players के लिए, sports lovers के लिए, जो कोईत आके sports को practice करना चाहते थे, इसके साथ एक और news है, कि इसके open होने से ये लगने लगा है कि जल्द ही हम लोगों का जो ख्वाप था पूरा होने वा वो खुलने वाला है, so government ने वीजा, sports वीजा को introduce करके ये चीज जता दी है कि आने वाले टाइम पे family वीजा या visit वीजा भी जल्द ही open हो जाएगा, और आप लोग अपने प्रियेजन से मिल पाएंगे, so this is the news, चो मुझे लगा कि आप लोगों के संग शेर करनी चाहिए, आ आने वाले टाइम पे कुछ अच्छे decision हमें देखने को मिलेंगे, और मुझे लगता है कि हमें एक बहना और ईद के बाद, जो आने वाली ईद है, उसके बाद तक वेट और करना चाहिए, जिससे कि हमें आने वाले टाइम पे एक good news मिले, जिसके अंदर पता लगे कि हमारा family वीजा और विजट वीजा खुल गया है, और हम किस तरीके से अपने प्री अजनर को यहाँ पर कोईट में बुला सकते हैं, तो जस्ट थोड़ा सा टाइम और वेट कीजिए, और अगर अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें या शेर करें, और आप लोग अगर मुझसे बात करना चाहते हैं, तो प्लीज मेरी चैनल की मेंबर्शिप ले ले, जिससे कि मैं हम लोग आपसे कॉंटाक कर सकें, और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर हमारी चैनल से रिलेटिड नहीं नहीं चैनल में इंटरड्यूस करने वाले हैं, और उसके बारे में जल्दी ही आपसे अनॉस्मेंट होगी